और दिल्ली में मौनसून की पहली बारिश में कल 88 साल का रेकॉर्ड तूड गया अब आज भी दिल्ली वालों को आफ़त की बारिश से रहत मिलने वाली नहीं है मौसम बिवाग की माने तो आज भी दिल्ली और इसके आसपास बूसलादार बारिश की आशंका है और सिर्फ दिल्ली ही नहीं मौसम बिवाग ने देश के कम से कम 20 राज़ों में बारिश का ओरेंज अलर्ड भी जारी कर दिया है कल चंद घंटे की बारिश ने दिल्ली को पानी पानी कर दिया था एरपोर्ट की छट का एक हिस्सा गिरने से बड़ा हाथसा भी हो गया जिसमें एक शक्स की दर्दनाक मौत तक हो गई अब वसंद विहार में बिल्डिंग निर्मान के लिए बने एक गड़े में तीन मजदूर डूब गए है रिस्क्यू टीम ने एक मजदूर की डेड बॉडी तो निकाल ली है और बाकी दो मजदूरों की तलाश अब भी की जा रही है ये तस्वीरे देख रहे हैं किस तरह से रिस्क्यू आपरेशन चलाया जा रहा है दिल्ली के पौश इलाके वसंद विहार की तस्वीर है जहांपर कंस्रक्शन का काम चल रहा था और बेस्मेंट की खुदाई हुई थी वहाँ पानी भर जानी की वज़े से तीन मजदूर इसमें फ़स गए तीनों की दर्दनाक मौत की बात आ रही है सामने दो के शफ तो बाहर निकाल लिए गए है लेकिन अब भी एक मजदूर की तलाश की जा रही है तो कल दिल्ली में जिस तरह से चंद घंटों में मूसलाधार बारिश हुई करीब 220 mm से जादा बारिश हो गई और 88 साल का रेकॉर्ड तूड गया ये बताने के लिए काफी है कि ये बारिश कितनी जान लेवा थी दो बहुती दर्दनाग घटनाए सामने आई दिल्ली से एक दिल्ली एरपोर्ट के T1 टर्मिनल पर पूरा चछधी नीचे ढह गया जिसकी चपेट में आने से आठ लोग इसमें घायल हुए जिसमें एक शक्स की मौत हो गए दर्दनाग मौत हुई और एक घटना वसंद व्यार से आई जहां पर तीन मजदूरों के डूबने की खबर आई जो बेस्मेंट की खुदाई के दौरान काम कर रहे थे और यह तस्विरें बताती हैं कि दिल्ली में किस तरह से पानी भरने के चलते कई इलाकों में जाम की समस्या हुई लोगों के घरों में पानी घुज गया कई लोग इसी तरह से फस गए जो अंडर पास से गुजर रहे थे जिसमें ट्रकों, बसों, कई गाड़ियां डूब गई और दिल्ली नहीं, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, सिक्किम, असम, पस्चिम बंगार, छतिसगर, विधर, तिलिंगाना, ओर्डिस्सा, करनाटक, गोवा, अरुनाचल प्रदेश एक नहीं, करीब 20 ऐसे राजजे हैं, जहां पर आज औरेंज अलर्ड जारी किया गया है औरेंज अलर्ड का मतलब साफ है कि इन इलाकों में भारी बारिश के साथ बहुत भारी बारिश हो सकती है और बहुत भारी बारिश का मतलब होता है कि एक दिन में करीब करीब 124 से 200 से जादा मिलिमिटर बारिश अगर हो जाती है और हमारे साथ हमारी सयोगी अनामिका जुड़ गई है अनामिका दिल्ली में जो बारिश हुई उसके चलते कई दरदना घटनाए हुई है एक वसंद वियार जहां आप मौझूद है फिलाल वहाँ पर क्या हालात है और सबसे बड़ी बात है इतनी बड़ी लापरवाही कि तीन मजदूर कंस्ट्रक्शन के जगे पर डूप कर मर जाएं बिल्कुल अमित इस समय हम वसंद वियार में ही मौझूद है और हम पहला अपडेट आपको देदे कि जो पूरा रेस्क्यू ऑप्रेशन है वो कंप्लीट कर लिया गया है लगाता 23 घंटे तक कावायत की गई जो अंदर लोग फसे हुए थे उन्हें निकालने की और अपडेट यह है कि तीन मजदूर फसे हुए थे तीनों का शव जो ह है वो NDRF और दिली पुलिस और दिली फायर सर्विस की टीम ने निकाला है अभी जो आखरी डेट बॉडी थी उसे भी निकाल लिया गया है एक तस्वीर हम आपको दिखाएंगे कि अंदर कंस्ट्रक्शन घर था जिसके सामने कुछ पेड थे वहीं जुगी बनाके यह जाके गिरा अगर आप देख पाए तस्वीरों में तो कम से कम 20-30 फीट गहरा है बारिश बहुत जादा हुई पानी भर गया जब तक मौके पे रेस्क्यू की टीम पहुची तब तक एक से डो घंटे हो चुके थे और सुबह के करीब इस ऑपरेशन को दुबारा शुरू कि कि पानी भरा वाता पहले पंप के माध्यम से पानी निकाला गया आप देख सकते हैं कि पूरी कोशिश की गई कि 20-30 फीट जो गड़ा है उससे जो है रेस्क्यू ऑपरेशन किया जाए लेकिन अब जाके 23 घंटे बाद यह रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ है और जो तीन मजद कि आसपास जो मकान नजर आ रहे हैं उन पर भी खत्रा मंडरा रहा है अगर कैमरे से गर आप दिखाएं तो दंटा भी और साथी साथ दिल्ली वाले भी देख पाएंगे कि इस वक्त वसंद्वियार में आप जहां पर मौजूद है कितना खत्रा वहां पर पैदा हुआ है अ कोई आतियातन कदम उठाया है ये तस्विर है बहुत दराने वाली है देखिए ये वसंद्वियार की तस्विर देख रहे हैं आप जो पौश राका माना जाता है दिल्ली का जहां कंस्ट्रक्शन के लिए एक बड़ा सा बेस्मेंट बनानी के लिए गड़ा किया है उसके आ बिल्कुल अमित देखें जो ये कंस्ट्रक्शन का मकान है इससे दो मकान सटे हुए बहु मंजला इससे इमारत सटी हुई है और ये देखा जा सकते हैं कि दूसरे घर का जो बुन्यादी स्ट्रक्शर है उस पे भी जो है वो फरक पड़ा है इस पूरे धसाव से एक बीच क एरिया है जब कभी कंस्रक्शन का काम होता है तो ये हिदायत दी जाती है कि जो मजदूर है वो उस कंस्रक्शन की जगे पे ना रहें क्योंकि ऐसाट तो बचाव के लिए यहाँ पे मौझूद थे NDRF की टीम जो थी वो अभी मौके पे मौझूद है दिली फाइर सर्विस की गाड़ी आप देख सकते हैं लेकिन एड्मिन्स्ट्रेशन की तरफ से यहाँ कोई नहीं आया है आसपस के जितने भी यहाँ पे लोग रह रहे थे सब दहशत में हैं क्योंकि एक हाथ अगर आप मैं आपको तस्वीर दिखाओं तो यह कोई ऐसी जगे नहीं है जहाँ पे यह हाथसा हो सबी मकान बने हुए हैं वसंत वियार का एक पहुत पौश इलाका है केवल यह बीच की जगे है जहां पे घर बन रहा था और यहीं यह हाथसा होता है इस पूरी जगे पे बताय जा रहा है कि कम से कम 5-6 जुगया थी केवल तीन मज़ूर नहीं रह रहे थे 5-6 जुगया थी हालाकि वो उस समय उस जगे पे मौझूद नहीं थे बिल्कुल अनामिका जो तस्विरें हैं वो चिंता में डालने वाली है कि आखिरकार दिल्ली के पौश इलाके में इस वक्त भी खत्रा मंड़ा रहा है आसपास के जो मकान आप दिखा रही है उन पर खत्रा बना हुआ है क्योंकि हम देख पारें तस्विरों में कि किस तरह से म मड़ स्लाइडिंग हुई है जब बारिश आकर धूल मिट्टी से मिल जाती है मिट्टी से मिलती है तो फिर मड़ बनता है और स्लस जो होता है धिरे धिरे नीचे खिसकने लगता है जिससे लैंड्सलाइड होती है और यह स्लाइडिंग ही थी लैंड्सलाइड था जिसके च इन मकानों के उपर क्या खत्रा नहीं मन रहेगा क्या इनको चितावनी दी गई है अगर आग बात कर सकें देखें अमित अभी इस समय कोई अधिकारी यहां पर मौझूद नहीं क्योंकि रेस्क्यू आपरेशन पूरा हो चुका है तो कुछ लोग उस तरफ NDRF की टीम मौझूद है जो अभी यह सुनिश्चित कर रही है यह देखें निरक्षिन अभी भी किया जा रहा है कि क्या खत्रा आसपास के इलाके में है क्योंकि अभी भी जो अंडर कंस्ट्रक्शन एरिया है कि क्या इस इलाके के जो और घर है उन्हें चेतावनी दी जाएगी यहाँ पे कुछ लोग है रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट हो चुका है बाकि हमारे सीने रदी करी अभी अंदर है तो कितने घंटे अगर आप बता सके क्योंकि आप लगाता है अमित अधिकारियों के बयान का इंतजार किया जाएगा मैं आपको एक बार फिर से तस्वीरे दिखा देती हूँ कि मुश्किले कैसे आई थी अगर हम थोड़ा सा ये देख पाएं कि गहराई बहुत जादा थी जो नीचे बेस्मेंट बनाया जा रहा था सवाल उन पे भी उठते हैं कि जो इस अंडर कंस्ट्रक्शन घर का मालिक था जिसके नाम पे ये प्रापर्टी थी उन्होंने यहाँ पे कैसे मज़्दूरों को रहने दिया सवाल उन पे भी उठते हैं कारवाई उन पे भी की जाएगी लेकिन अभी चिंता का विशय ये बना हुआ है कि जो दूसरे घर इस इलाके से सटे हुए हैं वो भी बिल्कुल अमित हमें अंदर बुलाए गया है अधिकारी जो है वो आगे की जानकारी देंगे हम आपको एक बार एक्सक्लूजिव तस्वीरे इस समय इंडिया टीवी में दिखा रहे है कि कैसा वो नजारा था क्या हुआ जिस समय भारी बारिश हुई अगर आप एक बार देखे तो कितना गहरा था कितना गहरा यह किती गहरी जगे थी जहां पे वो जुगिया गिरी आप देख पाएंगे कि जो अस्थाई मकान थे वो किस तरीके से डह गए अमित इस समय हमारे साथ एंडियारफ की एंडियारफ से हैं सर मैं आपसे जानना चाहूंगी कि क्या हुआ था और अभी क्या स्तिती है मैं कल हमको रिपोर्ड मिला था कि 10 बजे एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग के बेस्मेन में तीन लोग वसे हुए तो हमारे टीम दस बजे आया था और वी डिट ऑपरेशन फॉर अल्मोस्ट 24 आवेश और 24 गंडे तक हमने ओपरेशन किया और तीन टेट बोडी था हम मैं उसके बारे में हम इधर ओपरेशन के लिए आया था जो हमारा टास्ट था जो भी हमने तीन डेट बोडी था हमने वो निकाल दिया और पॉलिस को हैंड़ और कर लिया फॉर फारदर प्रोसीजियर जी अमित तो अभी फिलहाल तीन डेट बोडी को निकाला गया है अगर तस्वीरों में देख पाए तो जो पूरा घर था उनका ग्यास सिलिंडर सब कुछ डह गया पेड के साथ और जो रेस्क्यू में दिक्कते आई वो इसी वज़े से आई कि गहराई जो थी वो बहुत ज जादा थी मलवा पूरा फसा हुआ था इसलिए क्रेंज का इस्तमाल किया गया यह जो अभी आपको पूरा खाली दिख रहा है यह इस समय खाली नहीं था पानी को यहां से निकाला गया 20-30 फीट पानी भरा हुआ था जब पूरा पानी निकल गया उसके बाद यह मुमकिन हो पाया कि जो डेड बॉडी थी उन्हें देखा गया फिर उन्हें निकाला गया अमित बिल्कुल जो तस्विरें आप दिखा रही है अनामी का उससे जाहिर होता है कि यह जो जगा है एक तरह से मौत का कुवा बन गया तीन लोगों के लिए लेकिन अभी भी खतरा टला नहीं है आप देख सकते हैं कि कितनी यहां पर गहरी खुदाई की गई है हाला कि पाइलिंग की जा रही है वहां पर कॉंक्रीट के यहां पर आप देखिए कि जो डॉड्स लगा कर उसे सिमेंट के जरीए अभी मजबूत किया जा रहा है लेकिन बहराल जिस तरह से बारिश हो रह जाएगा क्योंकि अगर काम होता है तो खत्रा बरकरार रहेगा और साथी सार एक बार फिर से कोशिश कीज़ेगा उन घरों के करीब जाने के लिए जो आसपास है क्योंकि उनके ऊपर भी खत्रा मंड़ा रहा है सर एक और मैच आपसे चीज जानना चाहूंगी क्योंकि यहां पर जो पेड़ गिरेव हैं इन्हें भी यहां से हटाया जाएगा क्योंकि यह भी खत्रा है कि अगर यहां से कोई आसपास का आदमी गुचरता है यह ऐसे ही कोई बच्चा आ जाता है उसके लिए भी खत्रा है मैं वो हमने जो अपरेशन में जितना जरूरत है हमने निकाल दिया बाकि तो जो जुरिस्ट्रिक अड्मिनिस्ट्रेशन ने देव लिए फिलहाल एड्मिनिस्ट्रेशन की टीम यहां पर हैं पोलीस है डेली फायर सर्विस है अमित अभी केवल जो कोशिश थी कि अगर ली थी जो आखरी व्यक्ति है यह उमीद में उमीद की जा रही थी कि उससे सही सरामत निकाल लिया जाए लेकिन क्यूंकि बहुत देरी से उस तक पहुंचा गया था जो रैस्क्यू ऑपरेशन था वो बेहद मुश्किल था इस वज़े से तीनों जो मजदूर थे उनकी इस दर्दनाक हाथसे में मौत हो गई और हम आपको वो तस्वीर दिखाएंगे जो दो घर इससे सटे हुए हैं बहुत नजदीक हम भी नहीं जा पाएंगे क्योंकि ये जो ये जगए है यही जगए धसीती तो कैमरे में हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं कि दो आपको घर द दिया गया है तो दिल्ली वाले सामधान रहें दिल्ली के तीलक नगर में बारिश हो रही है मतलब अब आज भी दिल्ली वालों को आफ़त की बारिश से राहत नहीं मिलेगी गर्मी से राहत मिलेगी लेकिन खत्रा रहेगा मौसम विवाग की माने तो आज दिल्ली और इसके गर्मी के बाद अब राहत के मौनसून ने एंट्री ले ली है राजधानी दिली में बीते दो दिनों से लगातार बारिश हो रही और आज भी मौसम विभाग ने बारिश का अलट जारी किया है मौसम विभाग के मुताबिक राजधानी दिली और NCR के कई इलाकों में अगले दो घंटे में बारिश हो सकती है साथ ही उत्तर भारत में भी मौनसून ने एंट्री ले ली है मौसम विभाग के मुताबिक राजधान, मध्यप्रदेश, बिहार, उत्त्यप्रदेश, हर्याना, उत्रखन के कई इलाकों में आज बारिश के आसार है तो आपने अनामिका की रिपोर्ट देखी और जिसमें ये भी बताया गया कि तिरफ दिल्ली नहीं है, 20 राजधे हैं जहां पर इस वक्त औरेंज अलर्ट जा रही है, तो साथधान रहे क्योंकि वाटर लोगिंग की समस्या भी लोग दो चार हो रहे हैं एक बार फिर से आपको दिखा रहे हैं वसंद विहार की तस्वीर जहां पर तीन मजदूरों की जान चली गई, बरसात इतनी जादा हुई कि अंडर कस्ट्रक्शन बेस्मेंट में एक जुग्गी जाकर नीचे धस गई, ये देखी वो जुग्गी है जहां पर मजदूर रह आमने ये घटना घटी है और उनके उपर भी इस वक्त खटरा मनरा रहा है जो पिलर्स है इस इस कंस्ट्रक्शन साइट के और उस मकान की दिवार आपस में जुड़ी हुई है अगर आज बारिश होती है और जिस तरीके से कल बारिश हुई 120-128 mm अगर इतनी ही बारिश अगर आज भी होती है तो इस इलाके में और मुश्किले बढ़ सकती है जो ये सफेद घर है इसके लिए खास कर ये सबसे समय डेंजर जोन में हाला कि जब इन्होंने अपना घर बनाया होगा तो पूरा नक्षा पास कराया होगा लेकिन जो सामने वाला घर है जहां ये अंडर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है वहाँ अभी एक हाथसा हुआ है वो जगे इस समय पूरी पानी से भरी हुई है कीचर से भरी हुई है भारी बारिश के बाद ये खत्रा अभी और बढ़ सकता है आमित विल्कुल आप हमारे साथ बने रहें लेकिन आपको बता दे कि राजधानी में शुक्रवार कोई बारिश की वज़े से दिल्ली एम्स का ट्रॉमा सेंटर भी प्रभावित हुआ है बारिश के वज़े से वहां सर्जरी रोग दी गई है और वाटर लोगिंग के चलते ट्रॉमा सेंटर की बिजली तक काट दी गई है एतियातन काटी गई अब देखिए किस तरह से जो लिफ्ट है जिनका इस्तमाल मरीजों के लिए कि आ जाता है वहां पानी टपकदा है ये वो सर्जरी थी जो एमर्जंसी में थी जिसे डॉक्टर्स ने किया इसलिए एम्स प्रशासन ने किसी तरह से इन सर्जरी को कराने का इंतिजाम किया था लेकिन ट्रॉमा सेंटर के कई ऑपरेशन थेटर अब तक शुरू नहीं हो सके हैं क्योंकि अंदर पानी भरा हुआ है तो बड़ा सवाल तो यही है अनामी का जब पता है कि बारिश का मौसम है तो ऐसे में जो सिविक जो अधिकारी होते हैं वो पहले से तैयारी क्यों नहीं करते हैं अगर अंडर कंस्टक्शन यहां पर काम चल रहा था तो क्यों चेतावनी नहीं दी गई पहले कि अगर आप यहां पर काम कर रहे हैं तो बारिश के दौरान इन इन बातों का ध्यान रखें बिल्कुल अमित कल जब दिल्ली में भीशन बारिश हुई तो ऐसे बहुत से चीज़े उजागर हुई एड्मिनिस्ट्रेशन का फेलियर ये पूरी तरीके से कहा गया माना भी गया दिल्ली एरपोर्ट पे च्छट ढह गई एमस में पानी भर गया कई दिल्ली के ऐसी इलाके थे जो एक नाले में बदल गए पानी लोगों के कमर तक था सड़कों पे और कई ऐसी जगे ती जहां कोई कंस्रक्शन का काम किया जाता है वहाँ पे हिदायत जीच जाती है कि कोई जो मजदूर है जो उस घर को बना रहा है उसके आसपास नहीं रहेगा क्योंकि ऐसे हाथ से होने की उमीद जताई जाती है कि जब बारिश हो जाए या भुकम पा जाए तो वो उसमें गिर सकते है या फिर अंडर कंस्रक्शन का जो घर है अगर च्छत है तो बारिश हो जाता है जब इस तरह की बारिश हो रही है आसपास कि इलांके में भी खतरा तो होता ही है मनराता ही है क्योंकि मकान बिल्कुल सटे हुए है उनकी नीव तक नज़र आ रही है देखे अमित इस समय जो लोग यहां पे मौझूद है यह सब दूसरे जगे में रहते हैं यह भी उन्हीं मज़ूर लोगों के साथी थे जो यह देखने आये हैं कि इस समय यहां पे हो क्या रहा है क्या उनकी स्थिती ठीक है पह के कारण लोग यहां पे आने शुरू हुए हैं लेकिन उन लोगों का कोई अभी जो रेलेटिव या उनका जानकार यहां पे नहीं है खासकर जो लोग आसपास रह रहे हैं वो अभी बाचीत के लिए मना कर रहे हैं क्योंकि जब कल यहां पे घटना हुई तो उसके जावना सा महौल है, बुजूर्ग इस घर में रहते हैं, फैमिलीज यहां रहती हैं, बच्चे यहां रहते हैं, तो ऐसे में लाजमी है कि सबको एक डर लग सकाएगा ती इलाका। साथी दो पेड़ भी इसके साथ नीचे गिर गए और पानी में डूप के बताया जा रहा है कि इन की मौत हुई है, फिलाल यहां पर इसके ऑपरेशन खतम हो चुका है, तीन शब वरामद हुए हैं, लेकिन बड़ा सवाल यही है कि दिल्ली में जो लापरवाई हुई है और ए एरपोर्ट मागी गई है, आदेश दिया गया है कि दिल्ली एरपोर्ट पर हुए हास्ते की जाच के लिए एक कमिटी का घटन हुआ है, जो जल्दी इस पर जाच रिपोर्ट देने जा रही है, वहीं घटना पर जमकर सियासत भी चल रही है, केंदर सरकार पर सबसे ज़ाद हमला आम आद्मी पार्टी कर रही है, अब आम आद्मी पार्टी ने केंदर सरकार के सभी बुनियादी धाचे के निर्मानों की CBI जाच की मांग की है इसके बारे में मैं क्लारिफिकेशन दे दूं कि जो प्रदान मंत्री साब जो इनागरेट किया वो दूसरा बिल्डिंग है, दूसरी तरफ है, जो यहां कॉलाप्स हुआ है, वो 2009 में, 2009 में पुरानी बिल्डिंग है, 2009 में जो उस टाइम ओपन हुआ था, तो उसके उपर ज लगा, सडके तूड गई, गड़े बन गए, उसके लिए हम जिम्मेदार हैं, बुंदेल खंड एक्स्प्रेस पे जाईए, गड़े जादा मिलेंगी, सडक कम मिलेगी, हम जिम्मेदार हैं उसके लिए, मोरवी का पुल टूटा, डेल सो लोग मर गए, अतल सेतू टूटा, टर्मिनल वन टूटा, जबलपूर का टर्मिनल टूटा, इन सब के लिए हम जिम्मेदार हैं, तो भाजपा को अपने गिरवान में देखना चाहिए, और उनकी जो जिम्मेदारी है, उसको ठीक करें.